बिना चाशनी, बिना घी, बिना मावा, ना ब्रेड, ना बिस्किट, ना पनीर, बिना गैस जलाए बनाएंगे दोस्तों आज बहुत ही डिलीशियस सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली सॉफ्ट सॉफ्ट रुई की तरह ये मिठाई। देख रहे होंगे कितनी स्पेशल है, टेस्टी है, डिलीशियस है। कुछ ही मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। साथ में हेल्दी इतनी है दोस्तों कि बस मज़ा आ जाएगा। स्वाद का स्वाद और साथ में सेहत से भरपूर है ये मिठाई। दोस्तों इस मिठाई को आप काफ़ी दिनों तक स्टोर कर सकते हैं और जब मन करे आपका तब इसको एंजॉय कर सकते हैं। किसी भी स्पेशल ओकेशन पर बना सकते हैं। तो चलिए बनाना सीखते हैं झटपट से। दोस्तों सबसे पहले लेंगे हम desicated coconut पाउडर, जो कि हमें इजीली ऑनलाइन मिल जाता है। यहाँ पर हम दो कप लेंगे, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। अगर आप बाहर का नहीं लेना चाहते तो घर में जो है सूखा नारियल होता है उसको कद्दूकस करके फिर ग्राइंड करके ऐसा पाउडर बना सकते हैं। अब देखिए मेजर इम्पोर्टेंट चीज़, यहाँ पर हमने लिया है पानी। कितना लिया है? दो कप हमारे पास desicated nariyal पाउडर था तो हमने आधा कप पानी लिया है दोस्तों। इतना ही बहुत है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना। आगे मैं बताती हूँ कैसे क्या करना है। यहाँ पर लिया है मैंने बूरा। फ्रेंड्स आप चाहे तो यहाँ पर तगार या फिर धागे वाली मिश्री को पीस सकते हैं या फिर देसी खांड ले सकते हैं अगर आपको लेस कैलोरी की मिठाई बनानी है। मैंने यहाँ पर बूरा यूज़ कर लिया है और इन सब चीज़ों को हम मिक्स करें। देखिए फ्रेंड्स होगा क्या, ये जो सूखा नारियल है थोड़ा सा आप पानी की और बूरा इसमें मिलाएंगे तो एक तरीके से चाशनी में अच्छे से मॉइस्ट हो जाएगा। आगे हम यहाँ पे हम मिलाएंगे दूध की कमी को पूरा करने के लिए milk पाउडर। तो ये फ्रेंड्स नॉर्मल जो milk पाउडर आता है वही है और ये मैंने लिया है पाँच से छः चम्मच आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अभी इन सब चीज़ों को हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। थोड़ी ही देर में फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमारा नारियल जो है वो थोड़ा सा भीगा भीगा सा होने लगा है, जैसे बर्फ़ी जमाते हैं उस टाइप का ये हो जाएगा। ठीक है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है थोड़ी देर के लिए। अपने आप हमारा नारियल सूखेगा पानी और फिर हमारा ये हम डालेंगे इसके अंदर kewra एसेंस। फ्रेंड्स ये बहुत सीक्रेट टिप्स है। अगर आपको नारियल की बर्फ़ी में बिल्कुल मिठाई जैसा जैसे मार्केट में मिलती है तो kewra एसेंस या rose एसेंस आप ज़रूर ट्राई कीजिए, वो बहुत अच्छा रहता है। और हमारी मिठाई को बिल्कुल महंगी मिठाइयाँ जो मिलती हैं ना, खुशबू आती है भीनी भीनी सी, वैसा ही फ्लेवर देता है। थोड़ी देर देखिए मैंने मिलाया और ये अच्छे से ठीक हो गया है। अभी देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अगर आप इसको हम जमाएंगे ना तो ये अच्छे से जम जाएगी। बस आपको करना क्या है, तीन पार्ट में डिवाइड करें क्योंकि हम थ्री लेयर की बर्फ़ी बनाएंगे, तीन कलर वाली। आप चाहे तो इसको सिंगल भी जमा सकते हैं। अभी देखिए तीन पार्ट में इसको डिवाइड करने के बाद में मैं इसकी कलरफुल लेयर बनाकर तैयार करूँगी फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम मिलाएंगे यहाँ पर ग्रीन कलर।
आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा जैसा आपको कलर कंट्रास्ट रखना है उस हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक ड्रॉप मिलाया था, इतना इनफ है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स सेकंड लेयर तैयार करेंगे ऑरेंज से। तो हमारे तिरंगे वाली मिठाई बना रहे हैं हम, इसीलिए मैंने ये वाले कलर चूज़ किया है। आप अपनी पसंद के कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। मेथड जो है यहाँ पर सेम रहेगा फ्रेंड्स। इस तरह की जूसी और डिलीशियस मिठाई बनाने के लिए। अब देखिए तीनों लेयर जो है हमारे पास रेडी हो गई हैं। बस एक कंटेनर लेंगे, उसमें बटर पेपर लगा के सेट कर लेना। और सबसे पहले बताइए कौन सा कलर यूज़ करेंगे, ग्रीन। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर सबसे नीचे ऐड किया है और उसको अच्छे से सेट कर लीजिएगा तो अपने हाथों की हेल्प से, या फिर आप कोई स्पून ले सकते हैं उसकी हेल्प से भी आप इसको इक्वल जो है डिवाइड कर लीजिएगा चारों साइड, जैसे जिस भी बर्तन में आप जमा रहे हैं उसमें।
अब देखिए फ्रेंड्स इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। दोस्तों यहाँ पर जो है ऑरेंज वाला भी एक लेयर हम तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको भी साथ ही साथ तैयार रखेंगे और बाद में इनको एक साथ सेट कर देंगे।
तो देखिए कितना अच्छे तरीके से ये सेट हो गई है। अब सेकंड बताइए फ्रेंड्स कौन सा कलर आता है तिरंगे में?
तो यहाँ पर देखिए ऑरेंज वाला भी मैंने यहाँ पर इसको मिक्स कर लिया कलर।
ऑफ कोर्स वाइट। तो यहाँ पर देखिए मैंने वाइट कलर रखा है और इसको भी आप किसी स्पून की हेल्प से या फिर हाथों की हेल्प से जो है सेट कर लेंगे।
आप चाहे तो यहाँ पे और डार्क भी कर सकते हैं, पर मुझे इतना इनफ लग रहा था इसीलिए मैंने ऐसे तैयार कर लिया।
थोड़ा बहुत कलर ऐसे मिक्स हो जाता है येलो वगैरह, पर वो दिखेगा नहीं जब आप फाइनली इसका आउटपुट आएगा। तो इस तरीके से मैंने वाइट लेयर भी बनाकर तैयार कर ली है फ्रेंड्स। और इसके बाद हमारी बचती है फाइनली लास्ट वाली ऑरेंज लेयर। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर अब हम इसको भी उठाएंगे और अच्छे से सेट कर देंगे, जैसे कि हमें पहले से दो लेयर हमने सेट करी है। कलर यहाँ पर फ्रेंड्स थोड़ा सा ये येलो हो गया है, मैंने लाइट कलर मिलाया था, आप इसको इसको ऑरेंज कलर भी दे सकते हैं शेड। तो इस तरीके से आप देखिए तीनों लेयर जो है उसको अच्छे से सेट कर लीजिएगा। तो ये मिठाई फ्रेंड्स बहुत टेस्टी बनती है और यहाँ पर दूध, मलाई, मावा कुछ भी नहीं यूज़ किया हमने, तो आप काफ़ी दिनों तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। कम टाइम में बनाइए इतनी स्वादिष्ट मिठाई, हेल्थी भी है फ्रेंड्स, ना घी है ना चाशनी है ना मावा है, सुपर टेस्टी डिलीशियस और इजी instant बनने वाली मिठाई। देखिए सारी लेयर सेट कर दिए हैं, अब इसको रेफ्रिजरेटर में रख दीजिएगा फ्रेंड्स 20 से 30 मिनट के लिए और ये आपकी जो बर्फ़ी मिठाई है वो तैयार हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर पानी प्लीज़ उतना ही रखिएगा, ज़्यादा पानी डालोगे तो ये जमेगी नहीं अच्छे से, ये मैं स्पेशल टिप्स बताती हूँ। देखिए इसको 15 से 20 मिनट बाद मैंने फ्रिज में से निकाला और ये अच्छे से सेट हो गई है। टैप टैप करके भी दिखा रही हूँ। अब हम इसको बाहर जो है डीमोल्ड करेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले नाइफ़ की हेल्प से हल्का सा इसको रिमूव कर लीजिएगा, जिससे कि ये ईज़िली बाहर आ जाएगी। प्लास्टिक का कंटेनर है तो ज़्यादा हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यही चीज़ आप जो है किसी सिल्वर के जो बॉक्स आते हैं या स्टील के, उसमें भी कर सकते हैं, बस उनमें बटर पेपर ज़रूर लगा लीजिएगा, उससे ईज़िली आती है। अब देखिए इसको मैंने उल्टा टर्न करके हल्का सा टैप टैप किया और यहाँ पर दिखाती हूँ फ्रेंड्स, मिठाई जो है एकदम से बाहर आ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, सुपर टेस्टी जूसी डिलीशियस ये मिठाई है। एक और प्लेट लगाकर इसको टर्न कर लिया है इस तरीके से। लग रही है ना एकदम डिलीशियस मस्त वाली कलरफुल मिठाई। तो फ्रेंड्स इस तरह की मिठाई आप बहुत आसानी के साथ इजीली घर में बना सकते हैं। हेल्दी भी रहती है, टेस्टी भी रहती है और अपने अकॉर्डिंग आप इसमें चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो मैंने कटिंग किया, देखिए कितना सॉफ्ट और जूसी जैसा cake होता है ना, उस टाइप का इसको आपको आउटफिट मिलेगा आउटपुट मिलेगा दोस्तों। तो इस तरीके से आप जो है इसको बना लीजिएगा, जितने पीसेस आप करना चाहें उतने पीसेस आप कर सकते हैं। फ़िलहाल मैंने यहाँ पर एक पीस आपको कट करके दिखाया जिससे कि आपको पता चले कि इसकी लेयर वगैरह टेक्सचर कितना अच्छा आया हुआ है। लेकिन फ्रेंड्स ये पीस काफ़ी बड़ा है तो हम इसको छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड करेंगे। जैसे कोई गेस्ट आते हैं और आपको खाने के बाद कुछ थोड़ा बहुत मीठा देना है उनको, तो इसके छोटे छोटे पीसेस करके आप प्लेट में सर्व कर सकते हैं। देखने में जितनी सुंदर है, खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। मैंने इसको खुद टेस्ट किया और ये रेसिपी जो है हंड्रेड परसेंट सुपर्ब है, पास होने वाली है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं सिल्वर लीव लगा रही हूँ जो कि बिल्कुल optional है। अगर आप मिठाइयाँ वगैरह नहीं बनाते ज़्यादा तो आप इसको सिंगल भी प्रेजेंट कर सकते हैं किसी dry fruit के साथ या फिर फ्लावर वगैरह के साथ। यहाँ पे थोड़े मैंने आलमंड्स वगैरह के साथ में इसको सेट कर लिया है, फ्लावर बना लिया है डेकोरेशन के लिए, एक चेरी बीच में लगा दिया, बस बन गई सुपर डिलीशियस टेस्टी मिठाई। दोस्तों ऐसी मिठाइयाँ मैं अपने चैनल पर शेयर करती हूँ, प्यारी प्यारी रेसिपी। तो प्लीज़ मुझे अपना सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, जिससे कि आप मेरी आने वाली कोई भी रेसिपी मिस ना करें, सबका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप एंजॉय कर सकें ऐसी हेल्दी टेस्टी डिलीशियस मिठाइयाँ घर में इजी टिप्स के साथ में, बहुत ही आसानी के साथ में। इनको आप कहीं पे भी बना सकते हैं। फिर फ्रेंड्स इवन टूर वगैरह पे जाते हैं वहाँ। और फ्रेंड्स ये मिठाई एक बार आपने बना के खा लेना, देखिए कितना जूसी है, बिल्कुल रसगुल्ले की तरह मुंह में घुल जाने वाली। गुलाब जामुन, बर्फ़ी, पेड़ा सब इसके आगे फेल है और इसकी खुशबू तो लाजवाब है। जो हमने इसमें एक चीज़ मिलाई थी ना, कौन सी चीज़ मिलाई थी जल्दी से जाके देख लीजिए अगर वीडियो आपने स्किप करके देखा है। एक भी पॉइंट मिस मत करना, बहुत प्यारे और इजी टिप्स हैं ये, इनको बना के एंजॉय कीजिए ऐसी प्यारी सी रेसिपी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में प्यारी यूनिक इजी एंड हेल्दी के रेसिपी के साथ में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।